नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के हाथ में कुछ ऐसे एविडेंस जरूर लगे होंगे जिन एविडेंसेस की जांच करते हुए वो यहाँ पर Supreme court में उन्होंने कैंसिलेशन के लिए अप्लाई किया है। एनसीबी को लगा कि रिया चक्रवर्ती की बेल गलत हुई है, एनसीबी निश्चित तौर पर जा रही है। रिया चक्रवर्ती के खिलाफ जो प्राइमा फेसी एविडेंसेस मिले थे वो एविडेंसेस जांच कर रहे थे सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के, और जो प्राइम एक्यूज उसमें जो जैसा कहा जा रहा है, जैसा हम सब देख रहे हैं, जैसा इन्वेस्टिगेटर कर रहा है, उसके मुताबिक जो है उनके रिया चक्रवर्ती और शौविक चक्रवर्ती और बाकी लोगों के इर्द गिर्द घूम रही हैं।
सर, एनसीबी ने Supreme court का रुख किया है, जो अभी हाई कोर्ट से रिया चक्रवर्ती को ग्रांट बेल दी गई थी उन सारी चीजों को लेकर।
जी बिल्कुल, अगर किसी मामले में ऐसा लगता है कि बेल जो कोर्ट है, कोर्ट ने इम्पोर्टेंट फैक्ट्स को कंसीडर नहीं करते हुए दिया है, तो हर किसी का ये राइट है, ये क्रिमिनल जुरिस्प्रूडेंस में है, क्रिमिनल लॉ में है कि वो उसके खिलाफ अपीलेट कोर्ट में जा सकता है। और इस मामले में भी रिया चक्रवर्ती को बेल दिया, रिया चक्रवर्ती की बेल में एनसीबी चूंकि डिससेटिस्फाई है उससे, इसलिए Supreme court में एनसीबी ने एप्लीकेशन लगाई है, तो ये तो उनका फंडामेंटल राइट है।
सर, एप्लीकेशन को लेकर चीजें ये भी निकलकर सामने आ रही हैं कि कैंसिल करने के लिए एनसीबी Supreme court पहुंची है।
देखिए, जिस तरीके से एक डर्टी सीक्रेट, जो ड्रग का डर्टी सीक्रेट और बॉलीवुड का नेक्सस समझ में आया, जो खुला, जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने जिन तथ्यों की जांच की, बहुत सारे एक के बाद एक सेलिब्रिटीज का नाम आने लगा, तो एक जो डिटेल्ड इंक्वायरी थी वो इंक्वायरी तभी पॉसिबल हो सकती थी जब कस्टोडियन इंटरोगेशन हो। जो बहुत सारे ड्रग पेडलर्स हैं, ड्रग यूजर्स हैं, उन सबका कस्टोडियन इंटरोगेशन होता, उस कस्टोडियन इंटरोगेशन के बाद ही ये पॉसिबल होता और कहाँ कहाँ से इनके नाम जुड़े हुए, कौन से पॉलिटिशियंस हैं, कौन से सेलिब्रिटीज़ हैं, कौन से बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज़ हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं जो इसमें इन्वॉल्व है, पुलिस के लोग इन्वॉल्व है, तो वो सब करने के लिए एक इंडिपेंडेंट एजेंसी जो एनसीबी है, जो सेंट्रल एजेंसी है, उसके द्वारा जांच होना जरूरी था। और वो जांच चल रही थी। जांच होने के साथ ही बेल देने का डिस्क्रिशन है कोर्ट का और अपील लगाने का उसके अगेंस्ट फिर डिस्क्रिशन है एजेंसी का या किसी इंडिविजुअल का भी, तो वो उसके अगेंस्ट आए। परंतु इन सबसे एक बात मैं श्रेण यह जरूर कहना चाहूंगा कि जो ड्रग्स का, बॉलीवुड का जो इनका डर्टी गेम चलता है, वो गेम एक्सपोज हुआ और वो लार्जर डोमेन में आना जरूरी था, क्योंकि ये सेलिब्रिटी जो है पब्लिक ओपिनियंस क्रिएट करते थे, ये सेलिब्रिटी जो है इमेज बनाते थे और इनके कहने के बाद जो है लोगों की भावनाएं बदलती थी, लोग समझते थे, लोग देखते थे, उससे अपने ओपिनियंस बनाते थे। इसलिए इनके खिलाफ एक इन्वेस्टिगेशन ऐसी होनी जरूरी थी कि ये असल में जो ये लॉ का मिसयूज और अब्यूज करते हैं और एक्चुअल में जो ये पर्दे पर दिखाते हैं, जो परोसते हैं, उसमें बहुत अंतर है। और ये ड्रग्स ले लेकर के रात रात भर पार्टियां चलती थी, तमाम चीजें होती थी जो प्रोहिबिटेड है, जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो द्वारा एक जो जांच हो रही है वो बहुत तथ्यात्मक तरीके से जांच हो रही थी। और हमारा जो एनडीपीएस एक्ट है, एनडीपीएस एक्ट भी यूज को और उसको यूज रखने को, कंजम्पशन को, सबको प्रोहिबिट करता है। और ये उसका खुलेआम धड़ल्ले के साथ जो है मिसयूज कर रहे थे, खुलेआम ड्रग्स की पार्टी चल रही थी, जो हमारे देश में गैर कानूनी है, जो हमारे देश में अवैधानिक है। और इसलिए बेल देने के बाद इन्वेस्टिगेशन फर्दर रुकी नहीं, फिर भी एनसीबी का डिस्क्रिप्शन है, एनसीबी को लगा कि रिया चक्रवर्ती की बेल गलत हुई है, एनसीबी निश्चित तौर पर जा रही है। दूसरा, Rhea Chakraborty के खिलाफ जो प्राइमा फेसी एविडेंसेस मिले थे, वो एविडेंसेस जांच कर रहे थे सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के। तो सुशांत सिंह राजपूत की मौत हत्या हुई, सुसाइड था या खुद उन्होंने सुसाइड कमिट किया, एबेटमेंट ऑफ सुसाइड था, इन चीजों के बीच में सुई घूम रही है और उसमें सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन उसकी जांच कर रही है। और जो प्राइम एक्यूज उसमें जो जैसा कहा जा रहा है, जैसा हम सब देख रहे हैं, जैसा इन्वेस्टिगेटर कर रहा है, उसके मुताबिक जो है उनके रिया चक्रवर्ती और शौविक चक्रवर्ती और बाकी लोगों के इर्द गिर्द घूम रही हैं। तो इसलिए इसकी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होने के लिए ये जरूरी था कि वो लोग जो है कस्टडी में रहें, क्योंकि बाहर आकर के ऐसा कहते हैं जब बेल कोई देता है तो ये कहता है कि एविडेंसेस के साथ छेड़छाड़ नहीं करें, तो छेड़छाड़ एविडेंसेस के साथ नहीं हो इसलिए कस्टडी में रखना जरूरी था। अब बेल दे दिया, अब एनसीबी का ये राइट अक्रू हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट जाकर के दोबारा कहेंगे कि बेल गलत तथ्यों पर दी गई। अब सुप्रीम कोर्ट को लगता है कंसीडर करने के बाद कि नहीं बेल ठीक हुई है, सुप्रीम कोर्ट उस पिटीशन को रिजेक्ट कर देगा, कह देगा कि नहीं फर्दर कस्टडी में इनको लेकर के जाना है, और सुप्रीम कोर्ट उनकी बेल को कैंसिल कर देगा। परंतु अभी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुई है, यह बात यह जानना जरूरी है, क्योंकि पब्लिक डोमेन में ट्रुथ का आना जरूरी है कि जिन कारणों से सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई इन्वेस्टिगेशन के लिए रिकमेंड किया उन कारणों पर तो अभी तक तो कोई बात हुई ही नहीं है। सुशांत सिंह राजपूत के केस में तो एक्चुअल में कुछ ट्रुथ आया ही नहीं है।
सर, जैसा कि अभी जैसे ये न्यूज़ आई तो सोशल मीडिया पे भी तमाम तरीके की इन सारी चीज़ों को लेकर बात हो रही है और जनता की तरफ से भी ये कहना है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो शायद एनसीबी के हाथ लगी होंगी, इसीलिए वो सुप्रीम कोर्ट गए हैं।
देखिए, निश्चित तौर पर जब जांच होती है तो जांच में एक के बाद एक खुलासे होते हैं और जब तक चार्जशीट नहीं कंप्लीट होती है तब तक जांच का एक एक एविडेंस जो है कोर्ट के सामने रिव्यू के लिए रखा जाता है। और इस दूसरा लॉ ये भी कहता है कि अगर जांच पूरी होने के बाद भी कुछ ऐसे तथ्य होते हैं तो कोर्ट से परमिशन लेकर के फर्दर इन्वेस्टिगेशन भी उसमें की जा सकती है। जैसे कि अर्णब गोस्वामी के केस में अगर आप याद करें तो अर्णब गोस्वामी के केस में भी पुलिस ने जो लॉजिक दिया, जो उन्होंने वहां पर बताया, बोले हमें इन्वेस्टिगेशन करना जरूरी है इसमें दोबारा से, तो ये सारी चीजें हैं, ये इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के जांच के दायरे में आता है, एनसीबी के जांच के दायरे में आता है और जांच हो रही है और इस जांच में निश्चित तौर पर कुछ ना कुछ तथ्य लगे होंगे, क्योंकि कोर्ट जो है किसी को परमिशन देती है री इन्वेस्टिगेशन या फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो वो फर्दर इन्वेस्टिगेशन देने के लिए ऐसे कुछ तथ्य होते हैं जो सामने आते हैं तभी देते हैं। तो मैं समझता हूं कि कुछ तथ्य जरूर नेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को लगे होंगे। हो सकता है कि अभी जो रिसेंट जो एक पुलिस ऑफिसर आया उसमें हो सकता है उसका भी हाथ हो, उसमें सचिन बाजे का भी हाथ हो, या हो सकता है तो और सारी तमाम चीजें, क्योंकि सचिन बाजे को जिस तरीके से एनआईए ने गिरफ्तार किया है तो वो हो सकता है कि उसमें भी बड़े सारे तार जुड़े हों, तो कुछ न कुछ निश्चित तौर पर इन्वेस्टिगेटर के हाथ में लगा होगा और let let's it come in the public domain. अब कोर्ट
सर, तमाम ऐसे लोग थे जो बॉलीवुड और राजनीति में से निकल निकल कर रिया चक्रवर्ती को सपोर्ट करने के लिए सामने आए थे। और आप जैसे कि अगर हम एनसीबी की बात कर रहे हैं तो सर उसी मुद्दे पे मैंने आपसे बात की थी कि जब एनसीबी की तरफ से बारह हजार पेजों की चार्जशीट दाखिल जो की गई थी।
देखिए, ये मैं वही कह रहा हूँ, बारह हजार पन्नों की चार्जशीट दाखिल करना अपने आप में साबित करता है कि ड्रग पेडलर्स का, एंड यूजर का और इन सो कॉल्ड सेलिब्रिटीज का, इनका आपस में संबंध कुछ ना कुछ नेक्सस है। इसलिए ये ज़रूरी था कि वो जो है जांच होकर के और तमाम जो लोग हैं, जब जितने भी लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उन सब की चाहे गिरफ्तारियां हो, और गिरफ्तारियां नहीं होती तो उनके जो नेक्सस हैं वो नेक्सस सामने आए। तो अभी जिस तरीके से जांच हो रही है, मुझे ऐसा लगता है कि निश्चित तौर पर जो नेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के हाथ में कुछ ऐसे एविडेंस जरूर लगे होंगे जिन एविडेंसेस की जाँच करते हुए वो यहाँ पर Supreme court में उन्होंने कैंसिलेशन के लिए अप्लाई किया है।
सर, जितनी भी चीजें देखी जा रही हैं उससे रिया चक्रवर्ती या फिर तमाम ऐसे जो लोग जिनका नाम नारकोटिक्स में आया था उनकी मुश्किलें कितनी ज्यादा बढ़ने वाली हैं?
देखिए, जब जांच होती है तो निश्चित तौर पर मुश्किलें तो बढ़ती हैं। मुश्किलें क्या बढ़ती हैं, माने ट्रुथ सामने आने लगता है, जो उनका हिडन एजेंडा होता है, जो उनके डर्टी सीक्रेट्स होते हैं, जो मिसयूज करते हैं लॉ का, जो कानून को तोड़ते हैं, वो पब्लिक डोमेन में आते हैं। तो निश्चित तौर पर पुलिस और जेल से ये लोग डरते हैं। और जो दूसरा, जो दूसरी बात श्रेयन आपने कहा, तो हमारा देश डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में दो पहलू चलते हैं। हर किसी को freedom of speech and expression एक फंडामेंटल राइट है, तो अपनी बात कहने का सबको अधिकार है, लेकिन वो बात कहने का अधिकार ये नहीं होना चाहिए कि आप किसी भी जांच में असहयोग करें। जांच में असहयोग करना और अपनी बात कहना दोनों में अंतर है। और यहाँ एक ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, तो जब ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन ऑलरेडी चल रहा है, ऐसी परिस्थितियों में जांच को प्रभावित करने के उद्देश्य से कोई चिट्ठियां लिखता है, कोई इन्फ्लुएंस करता है, रिया चक्रवर्ती को बेकसूर बनाता है, उनको छुड़ाने की कोशिश करता है, तो वो smooth administration of justice delivery system में इंटरफेरेंस हो गया। लेकिन अगर कोई अपना ओपिनियन देता है कि नहीं साहब ऐसा नहीं है, लगता है पुलिस को कुछ गलतफहमी हुई है, पुलिस ने, तो वो एक हुआ कि अपना इंडिपेंडेंट ओपिनियन दे रहे हैं। तो ये भी जो भी लोग उस इन्वेस्टिगेशन में इंटरफेयर कर रहे हैं, अगर वो इंटरफेरेंस इस हद तक का है कि जांच को प्रभावित करता है, तो उनके खिलाफ भी पुलिस कार्रवाई कर सकती है, एनसीबी कार्रवाई कर सकती है।
सर, जैसे ये न्यूज़ आई और तमाम तरीके के लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जितना भी नारकोटिक्स का जो सामने है या फिर बॉलीवुड में से जितने भी नाम सामने आए वो सारा कारोबार तब से शुरू हुआ जब से सुशांत सिंह राजपूत की मिस्ट्री की जांच शुरू हुई। तो यहाँ पर लोगों का ये भी कहना है कि रिया चक्रवर्ती सुशांत सिंह राजपूत के केस के मामले में शामिल नहीं है पर ड्रग्स के मामले में सामने आ चुकी है। जब आपने जैसे कि कहा कि जब इन्वेस्टिगेशन चल रही है तो फिर कुछ लोगों ने कैसे क्लीन चिट दे दी रिया चक्रवर्ती को?
देखिए, कारोबार तो बहुत पहले से चल रहा था, लेकिन अब ये है कि ये कारोबार अब जो है जनता के सामने आया, अब जो है जांच एजेंसियों के सामने आया। पहले क्या होता था, मैं तो यह समझता हूं कि जो इनक्वेस्ट प्रोसीडिंग्स हुई, जो इनक्वेस्ट सुशांत सिंह राजपूत के केस में हुआ डेथ के बाद, वो देश का पहला ऐसा हिस्ट्री में केस होगा जिसमें पैंसठ दिन तक सिर्फ जो है पुलिस ने एफआईआर ही दर्ज नहीं किया। और उसके बाद एफआईआर कब दर्ज किया? एफआईआर दर्ज हुई जब वहां पर पटना में जुडिशियल मैजिस्ट्रेट ने कॉग्निजेंस लेकर एफआईआर दर्ज किया, फिर जब सीबीआई को इन्वेस्टिगेशन गई। तो आप ऐसा देखिए तो ऐसा नहीं, आप इनकार नहीं कर सकते हैं कि पुलिस का नेक्सस नहीं था इन ड्रगिस्ट से या ड्रग पेडलर से, कहीं ना कहीं नेक्सस था, लेकिन वो पब्लिक डोमेन में इसलिए नहीं आता था क्योंकि ये सेलिब्रिटीज बहुत बड़े हैं। दीपिका पादुकोण को आप देखिए, दीपिका पादुकोण को भी उनके सामने उन, उनका भी मिला, वो तो पूरा मैंने मैंने ऐसा सुना कि वो डी ग्रुप भी चलाती थी। हो सकता है वो गलत हो, लेकिन निश्चित तौर पर एक जांच होनी चाहिए। जांच की प्रक्रिया, जांच की प्रक्रिया में सबको सहयोग करना चाहिए।
सर मेरा एक लास्ट सवाल कि जैसा कि अभी आपने Mumbai पुलिस का नाम लिया और जैसे भी सुशांत सिंह राजपूत के मामले में तमाम तरीके की चीज़ें देखी गई, ड्रग का मामला भी हमने देखा, तो इन सारी चीज़ों को लेकर जिस देश की जनता के लिए हम बात कर रहे हैं, जिस देश की जनता के सवालों को मैं आपके सामने रख रही हूँ, उसी देश की जनता की तरफ से ये भी सवाल उठ रहा है कि Maharashtra में जब से ये सरकार बनी है, इन्होंने जो Mumbai पुलिस की जो इमेज थी उसको डाउन कर दिया है, गिरा दिया।
देखिए, पुलिस निश्चित तौर पर पुलिस सरकार के दबाव में काम करती है। इस केस में इसलिए इमेज नहीं क्योंकि टीआरपी केस में एक हज़ार लोगों के ऊपर एफआईआर, घर में ए के फोर्टी सेवन लेकर के सचिन वाजे जैसे जो आपराधिक किस्म के लोग हैं वो लोग चले जाते हैं, सुबह सुबह पहुंच जाते हैं अर्नब गोस्वामी के घर पर। फिर पता चलता है कि जो मुकेश अंबानी के घर के बाहर जो एक्सप्लोसिव से लड़ी गा, लगी गाड़ी मिलती है, उसमें पता चलता है कि सचिन वाजे का उसमें हाथ आते हैं, एनआईए उनकी कस्टडी लेती है। तो ये जो गुंडा पुलिस और प्रशासन, ये जो नेक्सस चल रहा है और ये जो वर्दी वाले गुंडे जिसको हम कहें, वो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं उनका ड्यूबियस रोल रहा है और ये पब्लिक डोमेन में अब आ रहा है। अब इसका हम सब लोग वेट करते हैं। Let's wait.
धन्यवाद सर।
Thank you.